स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज आ, हम नेशन टॉक का वीडियो देखने जा रहे हैं और इस वीडियो में वो आ, पाकिस्तान में जो अभी सबसे पॉपुलर बाइक है और इंडिया में जो है उसका कंपैरिजन करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का mix reaction.
आज के समय में वहाँ पर यही बाइक यूज की जाती हैं और भारत के अंदर ये बाइक जो है अब कबाड़ हो चुकी हैं, इनका कोई यूज नहीं है, कोई इनको नहीं चलाता है।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
आप खरीदोगे भाई? नहीं खरीदोगे?
कोई नहीं खरीदेगा।
मान लो दस हज़ार की मिले तो नहीं गाड़ी।
क्या कर क्या करेंगे इसका?
फ़ायदा नहीं। अब जब इलेक्ट्रिक आ चुके हैं, आने वाला टाइम इलेक्ट्रिक का ही है, तो इलेक्ट्रिक की लेके फ़ायदा है। और ये पॉकेट फ्रेंडली है, ज़्यादा महंगी भी नहीं है।
हाँ।
अच्छा, जो लोग ये बाइक यूज कर रहे हैं उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहते हैं?
उनको भी यही बोलूँगा, इलेक्ट्रिक पे फॉरवर्ड हो जाइए, इलेक्ट्रिक लीजिए, इलेक्ट्रिक चलाइए।
अब आप समझिए, जब इलेक्ट्रिक से मतलब इस वाली से जब उस वाली तक पहुंच नहीं पाए हैं तो इलेक्ट्रिक तक कैसे पहुंचेंगे?
हाँ।
अगर आप उसको पचास हज़ार की मिले तब भी लोगे नहीं।
तब भी नहीं लेंगे।
इसको कोई फ्री में नहीं लेगा। हम लोग इसको यूज़ कर रहे हैं, हम लोग रेगुलर इसको इस्तेमाल करते हैं, पचपन साठ का माइलेज दे रही है, बस इसी में खुश है।
कोई नहीं लेगा।
ये मिलती एक लाख दस हज़ार की और ये मिलती एक लाख की, तो कौन से लेते?
अरे जाहिर।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय हिंद। मेरा नाम अनुज धीमान और आप देख रहे हैं nation talk. पाकिस्तान की जो मोटरसाइकिल हैं, क्या वो भारत के अंदर कभी बिकी हैं या बिक रही हैं, वो हम आपको आज दिखाएंगे। और उनकी कंडीशन क्या है, लोग खरीदना पसंद करते हैं भारत के अंदर वो मोटरसाइकिलें या नहीं करते हैं, वो हम आपको दिखाएंगे। अगर कोई पाकिस्तानी comment करेगा कि भैया हम आपकी बेइज्जती करने के लिए दिखा रहे हैं, तो हम आपकी बेइज्जती करने के लिए नहीं दिखा रहे हैं, हम आपको अंतर दिखा रहे हैं कि भारत और पाकिस्तान में कितना अंतर है, वो आप समझिए।
नहीं करते। <laughs>
फिर भी अगर आपको बेइज्जती लगती है तो फिर हम कुछ कह नहीं सकते हैं। ये गाड़ी जो है सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सेलिंग रही है पाकिस्तान के अंदर, वो है होंडा सी डी सेवेंटी करके एक बाइक आती है, वहाँ पर ये ज़्यादा बिकती है।
सही बात है। <laughs> अच्छा।
C D hundred, C D seventy, इसके अलावा सी डी वन फिफ्टी करके बिकती है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सेलिंग रही है। आज हमने एक हमारे जानने वाले थे, उनके यहाँ उनके पापा या दादा की जो भी बाइक रही होगी उसको मैंने निकलाया है और जिससे हम आपको दिखा सके कि यहाँ पर क्या कंडीशन है।
दादा।
ये बाइक हमारे सामने आप देख लीजिए, ये है नाइन्टीज़ में उन्नीस सौ पचासी में लॉन्च की गई थी भारत के अंदर, शायद पाकिस्तान के अंदर भी उसी डेट में लॉन्च की गई होगी या फिर ईयर में लॉन्च की गई होगी।
<laughs> हाँ।
लेकिन आज के समय में वहाँ पर यही बाइक यूज की जाती हैं और भारत के अंदर ये बाइक जो है अब कबाड़ हो चुकी हैं, इनका कोई यूज नहीं है, कोई इनको नहीं चलाता है। हमने काफ़ी कोशिश करके ये बाइक यहाँ पर ढूंढ निकाली है, आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन क्या है।
ज़बरदस्त है।
पाकिस्तान के लोग अक्सर कहते रहते हैं कि भारत जो है वो बहुत गरीब है, बहुत पिछड़ा हुआ है।
गरीब है।
तो आप ये देख लीजिए कि किस तरीके के यहाँ पर गाड़ियाँ लोग यूज करते हैं।
<laughs>
एक बार कैमरामैन उधर दिखाना थोड़ा सा, वो देखिए सामने देखिए यहाँ पर जो गाड़ियाँ खड़ी हैं आप देख सकते हैं। मतलब यहाँ पर जितनी भी गाड़ियाँ हैं वो एकदम वेल अप टू डेटेड हैं और फोर बी एस सिक्स नॉर्म के अकॉर्डिंग गाड़ियाँ यहाँ पर बेची जाती हैं।
नई नई आ गई।
ऐसा नहीं कि प्रदूषण ज़्यादा करें कुछ करें, तो उन सारी चीज़ों को कंट्रोल करके गवर्नमेंट रखती है।
हम्म।
और जो ये गाड़ी है, ये यहाँ पर जो बाइक है, ये मोटरसाइकिल है, वो पाकिस्तान के अंदर मैंने कई जो जानने वाले यूट्यूबर हैं उनसे बात की थी, तो उन्होंने कहा कि 40 से 50 के बीच में माइलेज देती है, जबकि जो भारत के अंदर गाड़ियाँ बिकती हैं वो 60 से 70 के आसपास में आराम से माइलेज दे देती हैं।
वाह
इसके अलावा कुछ ऐसी बाइक्स हैं जिनको आप अच्छे चलाएंगे तो 80-90 तक भी माइलेज देती हैं।
क्या बात है,
तो आप देख लीजिए भाई, जो लोग आप कहते थे, हमने आपको ये बाइक यहाँ पर दिखा दी है कि किस कंडीशन में है। अब यही बाइक हम लोग लेकर चलेंगे रोड के ऊपर, वहाँ पर जो लोग आ रहे होंगे उनको रोक के पूछेंगे कि इस बाइक को आप ख़रीदना चाहेंगे कि नहीं ख़रीदना चाहेंगे। मेरा कोई इंटेंशन गलत नहीं है, लेकिन अगर आप लोग इसको जिस भी वे में लेना चाहें, जो पाकिस्तान के व्यूवर्स हैं हमारे, वो ले सकते हैं, हमारी तरफ से उनको पूरी छूट है।
कोई नहीं खरीदेगा,
ये बाइक यहीं पे रहेगी। एक बाइक और हम लोगों ने अरेंज की है, उसको हम लोग रोड पे लेकर चलेंगे क्योंकि ये बाइक स्टार्ट नहीं हो सकती है, तो इस वजह से हम इसको लेकर वहाँ पर नहीं जा सकते हैं। वो थोड़ा सा अच्छी कंडीशन में है जिससे हम लोगों से पूछ सके कि आप इसको लेना चाहेंगे आज समय के समय में या नहीं लेना चाहेंगे। इसके अलावा हम आपको तीन और बाइक दिखाएंगे जो पाकिस्तान के अंदर टॉप सेलिंग है।
कोई नहीं लेगा।
उसमें है सुजुकी की बाइक्स जो आती हैं वो है। इसके अलावा वहाँ पर जो है वाई बी आर करके यामाहा की एक बाइक है वो बिकती है।
सुजुकी।
तो इस तरीके के हम आपको बाइक्स दिखाएंगे और हम रोड के ऊपर खड़े होकर रिएक्शन भी लेंगे। तो चलिए हम लोग चलते हैं रोड के ऊपर और जो आज का हमारा यूथ है उनसे हम पूछते हैं कि भैया ये खरीदना चाहते हो आप कि नहीं खरीदना चाहते हो। दोस्तों अब हम आ चुके हैं दूसरी लोकेशन के ऊपर और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लोग चल रहे हैं। तो यहाँ पर हम लोगों से रोक रोक के पूछ भी सकते हैं कि क्या आप इस ये गाड़ी खरीदना चाहेंगे या फिर जो आप चला रहे हैं उसका क्या बेनिफिट है, क्या प्राइस है, क्या माइलेज देती है उसके बारे में। ये बाइक है, ये भी बहुत पुरानी बाइक है और 2000 के आसपास में ये बाइक भारत के अंदर डिसकंटिन्यू कर दी गई थी।
हम्म।
क्या नाम है,
ओ, टू थाउजेंड,
भगवत शरण वर्मा।
कितने रुपए की ली थी और कब ली थी आपने? बजाज पल्सर है,
ये मैंने अक्टूबर 2016 में ख़रीदी और उस वक्त करीब अट्ठासी हज़ार सात सौ रुपये की पड़ी थी।
कितने रुपए?
वाह,
बढ़िया चलती है।
बहुत बढ़िया।
माइलेज कितना देती है?
और माइलेज करीब फिफ्टी का है।
50 का।
फिफ्टी।
हाँ।
आज के समय में आपको अगर ये गाड़ी लेना हो तो आप लेना पसंद करेंगे?
नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ।
धन्यवाद।
Okay, thank.
क्या नाम है भाई?
अमन इलियासी।
अच्छा भाई ये बताओ, ये चला रहे हो एकदम बढ़िया चल रही है,
ओ,
जी बिल्कुल बढ़िया।
इंडियन ब्रांड है बजाज।
जी।
बजाज की पल्सर और बजाज की पल्सर कितनी है ये?
इंडियन।
200।
दो सौ।
अच्छा, तो माइलेज वगैरह क्या देती है?
माइलेज ये थर्टी फाइव फोर्टी का निकाल देती है।
35-40 का निकाल लेती है।
हाँ।
चलने में कैसी है?
चलने में बहुत वन वन फिफ्टी तक जाती है।
अच्छा, मतलब एकदम मज़ा आ जाता है चलाने में।
मज़ा आ जाता है।
तुमको भाई अगर ये बोला जाए कि वो वाली गाड़ी तुमको आज के समय में लेनी है तो लेना पसंद करोगे?
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं नहीं उसको नहीं लेंगे, इससे अपर सेगमेंट में ही जाएंगे।
क्यों? अच्छा, इसके बाद कौन सी गाड़ी प्लान है?
हाँ।
अब इनलाइन फोर सिलेंडर।
क्या नाम है भाई?
मोहम्मद दाऊद अंसारी।
गाड़ी बहुत बढ़िया ली है यार, कितने के लिए?
थैंक यू। एक लाख बीस हज़ार।
ओ,
1,20,000 की। माइलेज वगैरह कुछ टेस्ट कर चुके हो कि अभी बस थोड़े दिन हुए लिए?
हाँ, माइलेज अभी एक महीना हुआ है, ऑलमोस्ट Sixty two sixty five kilometre.
वाह।
तो ये बताओ कि इंडियन ब्रांड है टीवीएस ना, चलती बढ़िया है एकदम, अपने देश की है तो एकदम बढ़िया चलती है।
एकदम मस्त ज़बरदस्त,
अच्छा ये बताओ भाई, ये तो हो गई अलग की बात, अगर आपको ये मोटरसाइकिल खरीदने कहा जाए तो आप खरीदोगे आज के
प्राउड इंडिया।
कौन खरीदेगा?
समय
आ, अभी तो ले लिया है ना,
नहीं? मान लो अगर आपको ये, अगर ये डिजाइन वगैरह पसंद आ रहा है आपको, देख के कैसा फील आ रहा है?
वो तो डिपेंड करता है ना कि हालात कैसे चल रहे हैं। <laughs>
नहीं, मान लो अगर आज के ऑप्शन होता कि ये मिलती एक लाख दस हज़ार की और ये मिलती एक लाख की, तो कौन सी लेते?
अरे जाहिर बात है यही लेते हैं।
यही ले।
<laughs>
बढ़िया चलाने में है, कोई दिक्कत तो नहीं है?
कोई दिक्कत नहीं है।
चलिए धन्यवाद।
Okay thank you.
क्या नाम है भाई?
राजेश कुमार वर्मा।
भाई अगर आपको ये मोटरसाइकिल आज के समय में लेने को बोली जाए तो आप लेंगे इसको?
नहीं लेंगे।
नहीं।
आप भाई अपाचे वाले इधर आओ यार, आप लेंगे बाइक?
नहीं बिल्कुल नहीं भैया।
अगर मान लो कोई देश के हैं, मतलब पाकिस्तान के लोग हैं, आज के समय में भी यही बाइक चला रहे हैं, तो उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
वो पाकिस्तानी है और यहाँ पे आके जो पाते हैं वो चलाते हैं।
मतलब वहाँ पे जो बनती है वो चलाते हैं, है ना?
हम्म।
आप क्या कहना चाहेंगे?
भाई कहेंगे बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है। <laughs>
अरे बाप बाप नहीं, भाई भाई हैं सब, कोई तरक्की नहीं कर पाया है, कोई कर गया है, लेकिन कुछ लोग वहाँ के ये कहते हैं ना कि भारत बहुत गरीब है, यहाँ बहुत गरीबी है, इसीलिए मैं आज वीडियो बना रहा हूँ। तो भैया वो देख लो, ये देख लो, कितना डिफरेंस है।
कहाँ पे खड़े हो?
वो जिसकी सोच जैसी होगी वो वैसा कहेगा ही।
हम्म।
हाँ।
तो आप भैया अगर आपको खरीदना पड़े तो आप खरीदेंगे?
नहीं बिल्कुल नहीं।
आप खरीदोगे भाई? नहीं खरीदोगे? मान लो दस हज़ार की मिले तो नहीं गाड़ी, मतलब मन
क्या कर, क्या करेंगे इसका?
क्या करें?
नहीं करेगा ना चलाने का। भाई ये कितने की ली थी आपने?
एक लाख पाँच हज़ार की।
बढ़िया चलती है एकदम, इंडियन है ना?
बिल्कुल बढ़िया। जी।
इंडियन।
कितना माइलेज देती है आपका?
पैंतालीस।
ओह।
पैंतालीस। बढ़िया चलाते हो, धन्यवाद।
जी। साल से चला रहे हैं, पाँच साल से चला रहे हैं।
ओह।
पाँच साल से चला रहे हो यार, ध्यान बहुत रखते हो गाड़ी का, हमको लग रहा है।
ध्यान रखता हूँ। और।
ठीक है, धन्यवाद। क्या नाम है सर?
मेरा आसिफ।
अच्छा सर, आपने ये बाइक कभी देखी है आपने?
ये तो बहुत पुराना मॉडल है, सी डी हंड्रेड।
अच्छा, आज के समय में आपको ये अगर खरीदने के लिए बोला जाए तो खरीदेंगे उसको?
इस प्रेजेंट टाइम में नहीं
हाँ। अगर मान लीजिए कोई देश के लोग इसी तरह की गाड़ी लेके चला रहे हैं तो देश के अंदर क्या आपको लगता है कि किस तरह की कंडीशन होगी?
बोल।
सर, पोल्यूशन फैलता है इससे अब, और कोई फ़ायदा नहीं।
हम्म।
अब जब इलेक्ट्रिक आ चुके हैं, आने वाला टाइम इलेक्ट्रिक का ही है, तो इलेक्ट्रिक की लेके फ़ायदा है।
हाँ।
और ये पॉकेट फ्रेंडली है, ज़्यादा महंगी भी नहीं है।
हम्म।
अच्छा सर, ये आप इलेक्ट्रिक चला रहे हैं तो क्या इसमें जो है कितने रुपए का आपने ली थी?
मैंने बहत्तर हज़ार पाँच सौ की।
ओह।
अच्छा, क्या जो है इसमें माइलेज, मतलब एक बार चार्ज में कितने किलोमीटर जाता है?
ये जाती है सेवेंटी टू एटी किलोमीटर पर चार्ज।
सही है।
कोई और एक्सपेंसेज हैं इसके अलावा, जैसे आपने ले ली गाड़ी उसके बाद में जो है कुछ और आप चार्ज करते हो, चलाते हो, बस कोई खर्चा नहीं,
ज़ीरो, इसमें ज़ीरो मेंटेनेंस है, कोई मेंटेनेंस में नहीं लगती जी।
मेंटेनेंस में। हम्म।
तो पोल्यूशन भी नहीं होता है। आप कितना सेटिस्फाइड हैं जो भारत के अंदर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल जो लोग खरीद रहे हैं, उनको आप क्या संदेश देना चाहते हैं, खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना?
मैं तो ये मैसेज दूंगा कि फ्यूचर अब इसी का है, तो इसी पे आप फॉरवर्ड होइए।
हाँ।
बाकी पेट्रोल से पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है हमारे देश में, तो वो थोड़ा कम ही होगा।
सही बात है।
अच्छा, जो लोग ये बाइक यूज कर रहे हैं उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहते हैं?
पाकिस्तान।
उनको भी यही बोलूँगा इलेक्ट्रिक पे फॉरवर्ड हो जाइए, इलेक्ट्रिक लीजिए, इलेक्ट्रिक चलाइए।
अब आप समझिए, जब इलेक्ट्रिक से मतलब इस वाली से जब उस वाली तक पहुंच नहीं पाए हैं तो इलेक्ट्रिक तक कैसे पहुंचेंगे? ये बाइक आपने कब ली थी, कितने रुपए की ली थी मोटरसाइकिल?
ये बाइक हम 2017 में ली थी और पचहत्तर हज़ार रुपये की ली थी।
ओ
माइलेज क्या है इसका?
माइलेज इसका है बस चालीस पैंतालीस।
अच्छा, बढ़िया चलती है, एकदम बढ़िया।
हाँ चलती तो अच्छी है, एकदम बढ़िया चलती।
अगर आपको ये वाली मोटरसाइकिल लेने को मिले तो आप लेंगे क्या ये?
नहीं वो नहीं लेंगे क्योंकि हम ये चलाते हैं ना,
क्यों? मान लो अगर आपको ये और ये ऑप्शन में से कौन चूज करोगे आप?
हम यही यूज़ करेंगे।
वाह,
अच्छा अच्छा, अब ये बताओ, जैसे बाहर मतलब जो और कंपनी आती है, जैसे होंडा आती है, यामाहा आती है, जो बाहर की कंपनी आती है और जो अपनी देश की कंपनी है उसमें क्या डिफरेंस है? ये बढ़िया चलती कि वो बढ़िया चलती है?
जो अपने देश की है वो बढ़िया चलती है, इसके पार्ट वगैरह जो है सब मिल जाते हैं यहाँ पर, और जो बाहर होती हैं उनके पार्ट वगैरह मिलने में बहुत दिक्कत होती है।
शाबाश। हम्म
तो जो लोग दूसरे देश की मोटरसाइकिल लेना चाहते हैं उनसे आप क्या कहना चाहोगे कि अपनी लो भैया?
इंडिया की लो।
हाँ यही कहना चाहेंगे कि अपने देश की लो।
यहाँ पे अगर आप देखें ना तो यहाँ पे कोई हमें वो मतलब कोई थोड़ा सा जो है नीचा दिखाने के लिए उन्होंने नहीं दिखाए। ये हम जो है ना वो बहुत सारे हम जो बाइक्स के ऊपर जब बनाते थे या गाड़ियों के ऊपर वीडियो बनाते थे ना तो भाई कहते थे जिस तरह हमारे हाँ इधर मेहरान है वो कहते थे कि हमारे भी इधर वो चलती रही, अब उसका ट्रेंड खत्म हो गया, शायद एक आध गाड़ी मिल गई हो। तो भाई से जरूर रिक्वेस्ट करेंगे कि वो उनके ऊपर भी कोई इस तरह की वीडियो ले आए ताकि वो भी याद हो।
हाँ, कार वाली मिला है।
तो ये थोड़ी सी याद ताज़ा हुई। असल में हमारे जो है ना हमने थोड़ा सा इंडिया में क्या हुआ कि उन्होंने थोड़ा सा आगे का सोचा है और वो स्टेप बाय स्टेप जो है ना वो अपने मामलात को या अपने इस तरह की चीज़ों को बेहतर करते गए।
बात वो जो तो थोड़ी हंसी भी आई है, वो भाई बोलते हैं मैं हम फ्री में भी ना ले उसको।
फ्री में भी नहीं लेंगे, सही बात है।
यार आपके पास कौन सी बाइक है?
गाइस पहले तो आप लोगों से हमारा क्वेश्चन है कि आपको ये ऑफर दी जाए, मतलब फ्री ऑफर दी जाए, आपको मैं एक डिस्काउंट दे रहा हूँ, आपको फ्री की ऑफर दी जाए तो आप इसको लेंगे नहीं लेंगे?
हाँ। आप लोगे? लेंगे या नहीं?
comment सेक्शन में सिर्फ इसका आंसर हाँ या ना मिले या।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। किसी ने भी नहीं बोला कि वो वो पुरानी वाली बाइक खरीदेंगे जो कि 2000 में वो डिसकंटिन्यूड हो गई थी इंडिया में, और पाकिस्तान वाले आज भी वही बाइक चला रहा है। सबसे पॉपुलर बाइक जैसे इन भाई ने बताया कि पाकिस्तान में यही है। तो वो लोग ने तो कुछ तरक्की नहीं की। हमारे यहाँ तो इतनी सारी ब्रांड्स है जो इंडिया में मैन्युफैक्चर करते हैं, डिज़ाइन करते हैं, और टेक्नोलॉजी भी हमारी अपनी है। तो हमें तो बहुत टाइम हो गया वो वाली बाइक को डिसकंटिन्यू करके कबाड़ बनाने में, और आज हम बहुत ही अच्छी अच्छी बाइक इंडिया में बना रहे हैं और इलेक्ट्रिक बाइक्स भी हम इंडिया में बनाते हैं। तो वो पुरानी वाली बाइक तो कौन खरीदेगा, कोई मुफ्त में दे तो भी शायद ही कोई लेगा उसको, क्योंकि इनमें से जो जिन्होंने पूछा तो सभी ने ना बोल दिया। तो पाकिस्तान वाले वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग तो कर नहीं सकते क्योंकि उनके पास टेक्नोलॉजी भी नहीं है, तो यही बाइक यूज़ करते रहेंगे। आपके क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।